Faridabad के गदपुरी में लगाए जा रहे टोल को लेकर के बीजेपी नेता पंडित टेकचंद शर्मा ने एमएच वन प्राइम से खास बातचीत की है। क्या कुछ कहा है, सुनिए।
हाल ही में हरियाणा के अंदर लगातार जिस तरीके से महंगाई की मार लोगों पर पड़ रही है, उसी कड़ी में बात करें तो टोल को लेकर के भी लगातार जो महंगाई बढ़ रही है उससे भी लोग कहीं ना कहीं परेशान हैं। और ऐसे में Faridabad के अंदर एक और मुद्दा कहीं ना कहीं गरमाया हुआ है, वो मुद्दा है टोल प्लाजा को लेकर के, जो कि गदपुरी में नया टोल जो बनाया जा रहा है, उस टोल को लेकर के ग्रामीणों के साथ साथ जो यहाँ के प्रतिनिधि हैं वो भी काफ़ी नाराज़ नज़र आ रहे हैं, क्योंकि उनका साफ तौर पर कहना है कि जिस तरीके से नितिन गडकरी जी ने जो बात अभी दस दिन पहले कही है कि 60 किलोमीटर एक टोल से दूसरे टोल की दूरी होनी चाहिए, तभी वहाँ पर टोल माना जाएगा। ऐसे में Faridabad बदरपुर बॉर्डर से बात करें गदपुरी टोल की तो लगभग 22 किलोमीटर की दूरी है, और ऐसे में 22 किलोमीटर की दूरी पर एक नया टोल और जनता को कहीं ना कहीं दुखी करने वाली बात है या जनता के ऊपर एक कर डालने वाली बात है। उसी को लेकर के आज पृथला से पूर्व विधायक हैं पंडित टेकचंद शर्मा जी, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। आइए उनसे जानते हैं कि क्या कुछ मुद्दे हैं, क्या कुछ बात करना चाहिए। विधायक साहब, एक और 22 किलोमीटर की दूरी पर टोल तैयार हो रहा है, पृथला विधानसभा क्षेत्रवासियों को कितना इससे दिक्कतें आएंगी और क्या कुछ कहना चाहेंगे इसको लेकर?
देखिए, जहाँ तक बात है इस बारे में मैंने पहले भी ये मुद्दा माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने उठाया था और ये मुद्दा उठाना हमारा दायित्व भी बनता है कि हमारा पृथला विधानसभा क्षेत्र 40 और 60 के रेशों में पलवल और Faridabad में बटा हुआ है और ये बीचों बीच आकर के हमारे संबंध यहाँ पे पारिवारिक संबंध, रिश्तेदारियाँ, यारी दोस्ती, इंडस्ट्रीज़ का काम Faridabad पलवल को एक लोकल ही माना जाता है, जिसके अंदर अभी आपने देखा होगा कि Faridabad में इंडस्ट्रीज रहते हैं या नौकरी पेशे करने वाले पलवल वाले जो है Faridabad में आते हैं, वो पहले बेचारे नौकरी की बजाय इसका एक एक्स्ट्रा बर्डन उन पर हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये महीने का एक्स्ट्रा पड़ेगा। तो ये वाकई नुकसानदायक भी है और हमारे लिए हित में भी नहीं है।
जी, अगर बात करें, क्योंकि जिस तरीके से नितिन गडकरी जी ने अभी हफ्ते दस दिन पहले कहा है कि साठ किलोमीटर दूरी होनी चाहिए, आपने भी पहले ये मुद्दा उठाया था, मुख्यमंत्री से बात करी थी, तो क्या लगता है अगर जो ये टोल लगता है तो आम जनता को कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है? क्या लगता है एक विधानसभा को दो हिस्से में बांटा जा सकता है या लोगों पर और जो है कहीं ना कहीं टैक्स के रूप में कर जो है, जजिया कर जिसे हम कह सकते हैं, वो डाला जा रहा है?
इस तरीके की जब एक्टिविटी होती है ना, तो जनता में अपने आप रोष आने लगता है और जनता जब रोष में हो तो नेता हो या सरकार हो, उसकी उम्मीद उम्मीदों को समझना, उनके विचारों को समझना ये जिम्मेदारी होती है।
जी।
मुख्यमंत्री जी से मैं पुनः मिलूंगा इस बारे को लेकर के और मुख्यमंत्री जी से कहूँगा कि भाई जो हमारा पृथला विधानसभा क्षेत्र में चाहे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, चाहे लोकल वहाँ की आरसी रखने वाले लोग हैं, चाहे उनके ज़मींदार हैं, उनको इससे मुक्त किया जाए, जिससे कि आगे चल के हमें ये परेशानी का सामना ना करना पड़े।
यदि मुख्यमंत्री से बात करने पर भी अगर जो इस समस्या का हल नहीं मिला तो आगे क्या कुछ रहेगा?
ये जनता जनार्दन है, ये सब चीज़ों का जो जनता फिर जो कहेगी, हम जनता के साथ खड़े हैं।
तो साफ तौर पर देखिए जिस तरीके से एक जजिया कर जो है गदपुरी में टोल के रूप में जो लगाया जा रहा है उसको लेकर के साफ तौर पर आज पृथला से पूर्व विधायक पंडित टेकचंद शर्मा ने उन्होंने साफ कर दिया है कि वो मुख्यमंत्री से बात करेंगे, क्योंकि पहले वो बात कर चुके हैं और अब फिर से जो है बात करेंगे। अगर उसके बावजूद भी अगर जो बातें नहीं मानी गई तो इसको लेकर के जो लड़ाई है वो और लंबी हो सकती है, क्योंकि जो जनता है उस जनता के हित में विधायक टेकचंद शर्मा किसी भी हद तक जा सकते हैं। Faridabad से एम एच वन प्राइम के लिए मुकेश राजपूत।